तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिया के दिग्गज प्राइवेट सेक्टर बैंक के बारे में और आज के दिन इस बैंक में करीब तीन परसेंट की अच्छी खासी गिरावट हमको देखने को मिल रही है। तो ये गिरावट क्यों हुई है, सडनली इसके पीछे क्या रीज़न है, क्या अपडेट है, वो आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। आगे की रणनीति क्या होनी चाहिए, टेक्निकल चार्ट पे क्या सिचुएशन है, बाइंग करनी है नहीं करनी, क्या अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाना है या नहीं, सारी चीज़ें विद रैशनल यहाँ पर डिस्कस करेंगे। कुछ अपडेट्स आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। लेकिन उस पर बढ़ने से पहले देखिए, कल के दिन एक धमाकेदार वीडियो हमने यहाँ पर पोस्ट किया था और एक ऐसे सेक्टर के बारे में बात करी थी जो सेक्टर यहाँ से भी 10, 15, 20 गुना यहाँ पर बड़ा हो सकता है। उसके पीछे क्या रीज़न है वो हमने डिस्कस किए थे, क्यों यहाँ पर ह्यूज अपॉर्चुनिटी नज़र आ रही है। तीन स्टॉक्स हमने यहाँ पर डिस्कस किए थे और आज के दिन इन तीनों स्टॉक्स में करीब 10, 15 से लेकर 20 परसेंट तक अपर सर्किट हमको यहाँ पर लगते हुए देखने को मिल रहे हैं। क्यों बड़े ऑर्डर्स मिल रहे हैं, तो काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस करिए। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है अभी तक तो जाके ज़रूर देखिएगा। अब यहाँ पर आप समझ गए होंगे किस बैंक की मैं बात कर रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, one and only H D F C bank. और hdfc bank के आज के दिन Q1 FY24 के result update आए हैं, बिजनेस अपडेट यहाँ पर आ चुके हैं। रिजल्ट सीजन की शुरुआत होगी, उससे पहले यहाँ पर कंपनीज अपने अपडेट्स अनाउंस करना शुरू कर देते हैं। और आज जैसे ही ये बिजनेस अपडेट और result update आया, स्टॉक में हमको एक करेक्शन देखने को मिला है। इसका मतलब ये है कि मार्केट को यहाँ पर नंबर्स पसंद नहीं आए हैं। लेकिन अगर हम अपना यहाँ पर एनालिसिस करें तो देखिए, मेरे हिसाब से मैं बात करूंगा कि जिस साइज़ का ये बैंक है, आफ्टर मर्जर आई थिंक 10 लाख करोड़ के आसपास का यहाँ पर मार्केट कैप हो चुका है, बहुत बड़ा बैंक है। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो ये जो ग्रोथ है लोन में, डिपॉजिट में काफ़ी डिसेंट नज़र आती है। लेकिन मार्केट इसको कंपैरेटिव बेसिस पे देखेगा तो यहाँ पर देखिए सिचुएशन क्या है कि डेफिनेटली 15.8% लोन ग्रोथ, एडवांस ग्रोथ यहाँ पर अच्छी है, लेकिन पिछले रिजल्ट्स में हमने देखा है कि करीब करीब यहाँ पर 19 से लेकर 20% तक यहाँ पर एडवांस ग्रोथ, लोन ग्रोथ हमको आती हुई देखने को मिल रही है hdfc bank में। लेकिन इस जून क्वार्टर में करीब 15.8% की ग्रोथ है वाई वाई बेसिस पे, जो कि कम है, तो इसलिए यहाँ पर थोड़ा सा हमको वीकनेस देखने को मिल रही है। स्टॉक प्राइस में वो चीज़ रिफ्लेक्ट होती हुई देखने को मिल रही है। Similarly quarter on quarter basis पे बहुत ही ज़्यादा फ्लैट नंबर यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, क्योंकि पिछले काफ़ी सारे क्वार्टर से हमने देखा था कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्रोथ भी अच्छी थी। तो यहाँ पर थोड़े से वीक लोन ग्रोथ नज़र आ रही है क्यू ऑन क्यू बेसिस पे, और इसकी वजह से हो सकता है नेट इंटरेस्ट मार्जिन में भी हमको थोड़ा सा प्रेशर देखने को मिले। वो चीज़ हमको रिजल्ट में, एक्चुअल रिजल्ट जब आएंगे तब देखने को मिलेगी। लेकिन डिपॉजिट ग्रोथ अगेन एक बार फिर से hdfc bank यहाँ पर ज़बरदस्त यहाँ पर ग्रोथ दिखा रहे हैं 19.2% की, जो कि कंसिस्टेंट है 20% के आसपास। CASA deposit 10.7% year on year और quarter on quarter CASA and deposit growth यहाँ पर ऑलमोस्ट फ्लैट ही नज़र आ रही है। और कासा तो इनफैक्ट नेगेटिव 2.8% है, जो कि अगेन एक और यहाँ पर नेगेटिव पॉइंट है। अब हम सभी को पता है कि hdfc bank का मर्जर हो चुका है hdfc लिमिटेड के साथ, और आफ्टर मर्जर यहाँ पर जो ग्रोथ आई है एडवांसेस में थर्टीन परसेंट है, डिपॉजिट में सिक्सटीन पॉइंट टू परसेंट है, वाई वाई बेसिस पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस यहाँ पर फ्लैट नंबर्स नज़र आ रहे हैं। तो अगर आइसोलेशन में देखा जाए तो काफ़ी अच्छे नंबर हैं, डिसेंट नंबर हैं, लेकिन अगर हम कंपैरेटिव बेसिस में देखें जिस प्रकार से एक क्रेडिट अपसाइकल हमको देखने को मिल रही है, quarter on quarter loan growth यहाँ पर बहुत ज़्यादा अच्छी नज़र नहीं आ रही है। अक्रॉस द इंडस्ट्रीज़ यहाँ पर आप देखेंगे केपेक्स हो रहे हैं, तो उस हिसाब से थोड़ा सा quarter on quarter weak number नज़र आ रहे हैं, अदरवाइज यहाँ पर नंबर काफ़ी अच्छे देखने को मिल रहे हैं और इसी वजह से स्टॉक में भी हमको वो चीज़ देखने को मिल रही है। आप देखिए तीन परसेंट की गिरावट आज के दिन है, स्टॉक काफ़ी टाइम से कंसोलिडेट कर रहा था, एक ब्रेकआउट देने की यहाँ पर कोशिश हुई थी, ऑलमोस्ट यहाँ पर ब्रेकआउट हो गया था, लेकिन अगर आप देखें तो ऊपरी स्तरों से हमको सप्लाई आती हुई देखने को मिल रही है। आप देखिए दो कैंडल्स यहाँ पर क्लियर कट इंडिकेशन है कि यहाँ से ऊपर इस तरह से बिकवाली आ गई है और अब यहाँ पर जो एक सप्लाई जोन था वहाँ से फिर से सप्लाई आई और स्टॉक में फिर से करेक्शन हो गई है। और वीकली चार्ट पे अगर आप देखेंगे तो वीकली चार्ट पे आप देखेंगे तो स्टॉक क्लोजिंग नहीं दे पाया है, अपने मेन जो रेजिस्टेंस है उसके ऊपर क्लोजिंग नहीं दे पाया, तो वीकली क्लोजिंग नीचे हुई है, तो यहाँ पर थोड़ी बहुत वीकनेस और आ सकती है। लेकिन जैसे मैंने कहा कि ये जो है गिरावट लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए एक अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पर एक बहुत ज़बरदस्त यहाँ पर अपॉर्चुनिटी है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए। क्यों अपॉर्चुनिटी है? क्योंकि देखिए हमारी इकोनॉमी दोस्तों one of the fastest growing economy है, फास्टेस्ट ग्रोइंग जीडीपी ग्रोथ हमको देखने को मिल रही है। आगे आने वाले पाँच छः सालों में यहाँ पर थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी हम बनते हुए देखने को मिलेंगे। India will become the third largest economy, ठीक है, आफ्टर यूएस चाइना। तो इकोनॉमी को ग्रो होने के लिए देखिए यहाँ पर फ्यूल की ज़रूरत है। फ्यूल क्या है? क्रेडिट ग्रोथ, ठीक है। इंडस्ट्री अक्रॉस द इंडस्ट्रीज यहाँ पर हमको केपेक्स होते हुए देखने को मिलेंगे, मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पर बढ़ती हुई देखने को मिलेगी, एंटिटीज़, इंडिविजुअल्स, इंडस्ट्रीज़ यहाँ पर जो है केपेक्स करते हुए नजर आएंगे। तो यहाँ पर क्रेडिट ग्रोथ कौन कराएगा भाई? बैंकिंग सेक्टर ही कराएगा। और hdfc bank सबसे बड़ा बैंक है, सबसे ज़्यादा यहाँ पर ब्रांच नेटवर्क है और लोवेस्ट कॉस्ट ऑफ कैपिटल है, तो यहाँ पर एक कॉम्पिटिटिव रेट्स यहाँ पर कम जो है बैंक प्रोवाइड कराता है। तो यहाँ पर लोन ग्रोथ हमको बढ़ती हुई देखने को मिलेगी और कंसिस्टेंट पंद्रह से बीस परसेंट लोन ग्रोथ यहाँ पर हमको आती हुई देखने को मिल सकती है अक्रॉस दी सेगमेंट. सिर्फ यहाँ पर रिटेल की बात नहीं कर रहा मैं, कॉर्पोरेट की बात भी कर रहा हूँ। अगर आप देखें अपडेट में एक चीज़ मैं आपको दिखाना भूल गया, तो देखिए रिटेल लोन ग्रोथ आप देखिए कि जो रिटेल लोन ग्रोथ है वो भी ट्वेंटी परसेंट के साथ यहाँ पर ग्रो हमको होती हुई देखने को मिल रही है, जो कि अपने आप में ही पॉजिटिव है। तो यहाँ पर हम सारे सेगमेंट्स की बात कर रहे हैं तो ये ग्रो होते हुए देखने को मिलेंगे। और चेयरमैन अतानु चक्रवर्ती ने कल ही यहाँ पर एक स्टेटमेंट दिया है, आप देखिए कि hdfc bank expects healthy growth across segments in next five to six years. तो अगले आने वाले पाँच छः दस साल यहाँ पर ज़बरदस्त ग्रोथ रहने वाली है और मेरे ख्याल से जो बैंकिंग सेक्टर है, फाइनेंशियल सेक्टर है, यहाँ पर लीड करता हुआ नजर आएगा। एक तरह से प्रॉक्सी है ग्रोइंग इकोनॉमी की जो बैंकिंग सेक्टर के थ्रू यहाँ पर प्ले की जा सकती है, चाहे मैं एनबीएफसी की बात करूँ या फिर मैं प्राइवेट सेक्टर बैंक्स की बात करूँ या फिर माइक्रो फाइनेंस या फिर।
लेंडिंग में सेगमेंट की बात करूँ तो यहाँ पर मुझे लगता है कि काफ़ी अच्छी ग्रोथ आएगी और hdfc bank यहाँ पर अगेन हालांकि बड़ा बैंक है, ऐसा नहीं है कि 25 से 30 परसेंट की ग्रोथ यहाँ पर ये बैंक दिखाएगा, ऐसा नहीं है, लेकिन डेफिनेटली 15 से 18 परसेंट ग्रोथ अभी भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अगले आने वाले कई सालों में hdfc bank में देखने को मिल सकती है। जिस प्रकार से अपने डिजिटल और फिजिकल नेटवर्क को ये लगातार एक्सपेंड कर रहे हैं, मैनेजमेंट के जो यहाँ पर प्लान्स हैं और जो ग्रोथ इकोनॉमी जिस तरीके से ग्रो हो रही है, बैंकिंग सेक्टर यहाँ पर डेफिनेटली ग्रो करने वाला है। तो hdfc bank की जो गिरावट है, हो सकता है थोड़ी और गिरावट आए। यहाँ पर जो नेक्स्ट सपोर्ट नज़र आ रहा है करीब करीब सोलह सौ रुपये के आसपास नज़र आ रहा है, तो सोलह सौ पे स्टॉक आता है तो और बाय कर सकते हैं। अगर बाय चांस और गिरता है तो बाय ऑन डिप्स वाला स्टॉक है, core portfolio स्टॉक है, इसको आप हर डिप पे यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो ये तो हो गया टेक्निकल फंडामेंटल। अब मैं थोड़ा सा वैल्यूएशन पॉइंट ऑफ व्यू से ही बात करूँ तो चार्ट पे आप देखिए तो प्राइस टू बुक अगर आप देखें तो प्राइस टू बुक इसका मीडियन 4.4 है, लेकिन अभी ये ट्रेड कर रहा है करीब देखिए 3.8 times price to book value पे। तो वैल्यूएशन वाइज भी अभी काफ़ी अट्रैक्टिव है, महंगा नज़र नहीं आता। शेयर होल्डिंग पैटर्न में अगर आप देखें तो प्रमोटर्स के पास 25.59% स्टेक है, एफ आई ने अपने स्टेक को यहाँ पर बढ़ाया है, डी आई ने अपने स्टेक को यहाँ पर इक्कीस परसेंट से देखिए यहाँ पर अट्ठाईस परसेंट हो चुके हैं। पब्लिक का स्टेक यहाँ पर फोर्टीन परसेंट से कम होकर थर्टीन पॉइंट मतलब एक परसेंट पब्लिक का स्टेक कम हुआ है। तो इंस्टीट्यूशंस यहाँ पर माल बटोर रहे हैं, धीरे धीरे hdfc bank को यहाँ पर एक्यूमुलेट कर रहे हैं। For the long term investors मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, for the long term investors यहाँ पर बाय कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म के लिए अवॉइड किया जा सकता है। एक बार यहाँ पर रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट होगा, सप्लाई जोन से ऊपर जाएगा स्टॉक, तभी यहाँ पर यहाँ पर आप बाय कर सकते हैं। और बाकी जो थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हैं वो मिड कैप बैंक्स और जो एन बी एफ सीज़ हैं उनमें यहाँ पर डेफिनेटली उनको कंसिडर कर सकते हैं। तो आई होप दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, अपडेट यहाँ पर पसंद आई होगी। अपडेट पसंद आई है, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। आपका ओपिनियन क्या है वो ज़रूर कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.